संसद में हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने आधी अधूरी जानकारी देश के सामने, संसद के पटल के सामने रखी, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन का माहौल पैदा हो गया। Rahul Gandhi ji leader of opposition है, कांग्रेस पार्टी विपक्ष की प्रिंसिपल ऑपोजिशन पार्टी है। हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम लोगों के मुद्दों को, सेना के, देश की सुरक्षा के मुद्दों को, सैनिकों के मुद्दों को और अग्निवीरों के साथ जो भेदभाव हो रहा है, सेना के साथ जो भेदभाव हो रहा है, इन मुद्दों को उठाएँ। हमारा हमारा बुनियादी रोल है सवाल पूछना, सवाल का जवाब देना, ज़िम्मेदारी बनती है सरकार की, मौजूदा सरकार की। जो लड़ाई लड़ी इलेक्शंस के दौरान, उसके अंदर जो मैंडेट आया 12 से लेके और 22 परसेंट तक डिफरेंस इनकी वोट्स कम हुई, तो उसके अंदर एक अहम मुद्दा अग्निवीर, अग्निपथ स्कीम भी थी, क्योंकि देश ने इसको खारिज कर दिया था। आज मैंडेट उनके खिलाफ है, 80 से ज़्यादा सीटें वो इस हार चुके हैं और इसलिए हमारी और नैतिक ज़िम्मेदारी बन जाती है कि जिन मुद्दों को लेकर हम चुनाव में गए थे उन मुद्दों को संसद में भी उठाएँ, क्योंकि हमने वायदा किया है हम सड़क से संसद तक लड़ाई लड़ेंगे, जनता की लड़ाई लड़ेंगे। साथियों, बात आई अग्निवीर को क्या दिया जाता है और अग्निवीर को क्या नहीं दिया जाता। राहुल जी का मुद्दा है कि देश की सेना के साथ, सैनिकों के साथ, शहीदों के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। दो तरह के सैनिक नहीं होने चाहिए, दो तरह के शहीद नहीं होने चाहिए। अग्निवीर शहीद को कुछ सम्मान और रेगुलर सैनिक को कुछ और सम्मान। ये हमारे देश की ना तो परंपरा रही है और ना कांग्रेस पार्टी की नीति रही है और परंपरा रही है। तो इसलिए हम इस सवाल को उठाएँगे और सवाल को उठाया और इस सवाल को छोटा ना बनाएँ। ये एक ये एक अजय सिंह का मामला नहीं है जो लुधियाना से आता है, रामगढ़ सरदारा का रहने वाला लैंडमाइन का शहीद है, ये उसका मामला नहीं है। उसके साथ साथ तेरह जो अग्निवीर शहीद हुए हैं उनका मामला है। उनको क्या सरकार ने दिया, क्या नहीं दिया, उसके बारे में आप बाद, बाद में बताएँगे। लेकिन तेरह अग्निवीर जो शहीद हुए हैं उनको ये एक लाख बीस हजार अग्निवीर जो सेवारत हैं सेना में, ये उनका मामला है। ये अस्सी हजार ट्रेनिंग सेंटर्स के अंदर जो अग्निवीर की ट्रेनिंग ले रहे हैं, ये उनका मामला है। ये देश की सेना का सुरक्षा का मामला है।
तीनों सेनाओं ने कहा था कि ये हमारे लिए चौंका देने वाली बात है। अग्निवीर अग्निवीर की जो स्कीम है, जनरल नरवाने ने अपनी बुक के अंदर लिखा है और माना है ये तीनों के लिए सर चौंका देने वाली बात थी। बहुत भेदभाव है। हमने नहीं सोचा था कि सेना के अंदर ऐसा भी भेदभाव कभी होगा।